Hello friends, welcome back to my channel study with Ayushman. आज की इस वीडियो में हम लोग नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स का स्क्वायर रूट निकालना सीखेंगे। जैसा कि पिछले वीडियो में हमने जो है कि परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स का स्क्वायर रूट निकालना सीखे थे। जैसा कि हमें जो है कि अगर perfect square numbers twenty five, one forty four ऐसे परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स का हमें स्क्वायर रूट निकालने के लिए बोला जाता था तो हम आसानी से जो है कि डिवीजन मेथड या फिर फैक्टराइजेशन मेथड से आसानी से निकाल लेते थे। लेकिन अगर हमें जो है कि नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स का हमें स्क्वायर रूट निकालना हो तो हम कैसे निकालेंगे, आज के वीडियो में हम लोग इसके बारे में सीखेंगे। जैसे कि हमें पर non perfect square numbers root seven, root ten, root twenty seven, root eighty three, root one forty seven ऐसे नंबर्स जो कि नॉन परफेक्ट स्क्वायर है, यानी कि ऐसे नंबर्स का हम लोग आसानी से जो है कि स्क्वायर रूट नहीं निकाल सकते हैं, तो ऐसे नंबर्स का हम लोग जो है कि स्क्वायर रूट कैसे निकालेंगे, आज के वीडियो में हम इसके बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर हमें जो है कि रूट सेवन का स्क्वायर रूट निकालना हो तो हम कैसे निकालेंगे, इसके लिए हमारे पास क्या ट्रिक है। तो हमें क्या देखना है, सबसे पहले सेवन सेवन जो है कि ऐसे कौन से नंबर्स के पास में है जो कि पूर्ण स्क्वायर हो, परफेक्ट स्क्वायर हो। तो सेवन की बात करें, सेवन जो है कि नाइन के पास है, जो कि नाइन जो है कि परफेक्ट स्क्वायर है। तो हम लोग क्या करेंगे, सेवन को जो है कि सेवन यहाँ पे नाइन के पास में है तो नाइन का स्क्वायर रूट लिख लेंगे, थ्री होता है थ्री। और यहाँ पर क्या करेंगे, नाइन माइनस टू करने पर सेवन आएगा, तो हम यहाँ पे माइनस माइनस करने पर टू आ रहा है, सेवन आ रहा है तो टू ऊपर लिख लेंगे। और यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ वाले नंबर्स का नीचे जो है कि टू के साथ हमेशा मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे अब जो है कि थ्री है माइनस टू अपॉन सिक्स हो जाएगा। अब हम इन्हें डिवाइड कर लेंगे तो यहाँ पे वन अपॉन थ्री हो जाएगा। तो यहाँ पे three minus one upon three, अब इनको जो है कि हम लोग का सॉल्व करेंगे तो थ्री माइनस यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री थ्री हो जाएगा। अब यहाँ पर हम माइनस करेंगे तो two point two point six three जो है कि इसका आंसर होगा। यानी कि रूट सेवन का स्क्वायर रूट, रूट सेवन का स्क्वायर रूट जो है कि two minus two point six three होगा। तो इस प्रकार से हम जो है कि रूट सेवन का स्क्वायर। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन करते हैं। जैसे कि अगर हमें जो है कि रूट टेन का स्क्वायर रूट निकालने के लिए बोल दिया जाए, रूट टेन का स्क्वायर रूट निकालने के लिए बोल दिया जाए तो हमें क्या करना है, हमें देखना है टेन जो है कि कौन से नंबर्स का स्क्वायर के पास में है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं ये जो है कि नाइन के पास में है, नाइन के पास में, तो हम जो है कि नाइन का स्क्वायर रूट लिखेंगे, नाइन का स्क्वायर रूट लिखेंगे, यहाँ पर थ्री आएगा।
अब जो है कि नाइन में प्लस वन का ऐड करने पर, यहाँ पे सेवन में नाइन में टू माइनस करने पर सेवन मिल रहा था, जबकि यहाँ पर जो है कि नाइन में प्लस वन करने पर हमें टेन मिलेगा, तो हम यहाँ पे प्लस करेंगे, प्लस वन वन करेंगे। और हमेशा डिवाइड किससे करते हैं, यहाँ वाले नंबर्स में हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ वाले नंबर से हमेशा टू से मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर जो है कि सिक्स हो जाएगा, यहाँ पे थ्री, ये थ्री है तो टू में थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे। अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे, तो थ्री और वन अपान सिक्स। अब वन अपान सिक्स में हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, वन अपान वन में सिक्स से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे डेसिमल जाएगा, यहाँ पे जीरो बार लेकर जाएंगे वन सिक्स। अब यहाँ से ऊपर फोर आएगा, अब जो है कि डेसिमल यहाँ से जीरो आ जाएगा, यहाँ पे जो है कि सिक्स। तो इसकी वैल्यू जो है कि three plus one upon six में जो है कि डिवाइड करने पे जीरो पॉइंट वन सिक्स। अब हम इनको आपस में ऐड कर लेंगे तो ये थ्री पॉइंट वन सिक्स हो जाएगा। तो रूट टेन का स्क्वायर रूट, टेन का स्क्वायर रूट जो है कि थ्री पॉइंट वन सिक्स होगा। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन करते हैं। जैसा कि हमें सत्ताईस का स्क्वायर रूट निकालना हो, सत्ताईस का स्क्वायर रूट निकालना हो तो हम क्या करेंगे, सेम प्रोसेस सेम trick अपनाएंगे। हमें क्या करना है, सत्ताईस को देखना है ये कौन से नंबर स्क्वायर के पास में है। तो ये जो है कि सत्ताईस जो है कि पच्चीस के पास में है, पच्चीस का हम स्क्वायर रूट लिख लेंगे। तो पच्चीस का स्क्वायर रूट हम लिखेंगे, यहाँ पर फाइव हो जाएगा। अब ये पच्चीस से कितना ज़्यादा है, ये ज़्यादा है, यहाँ पे टू ज़्यादा है, पच्चीस से सत्ताईस टू ज़्यादा है, तो हम यहाँ पे प्लस, जब ज़्यादा रहता है तो हम यहाँ पे प्लस करते हैं टू। अब यहाँ वाले नंबर्स में जो फाइव आया है, फाइव में हमेशा यहाँ वाले नंबर से हमेशा जो है कि टू का मल्टीप्लाई कर देते हैं, टू का मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पर जो है कि हम इनको सॉल्व करेंगे, five plus two upon ten, अब जो है कि five plus zero point two, अब इनको ऐड कर देंगे तो यहाँ पर फाइव पॉइंट टू, यानी कि ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर रूट, ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर रूट जो है कि फाइव पॉइंट टू होगा। चलिए अब हम और क्वेश्चन करते हैं। मान लेते हैं कि हमें सत्तासी का स्क्वायर रूट निकालना हो, सत्तासी का स्क्वायर तिरासी का, मान लेते हैं हमें सत्तासी का स्क्वायर रूट निकालना हो तो हम सत्तासी का स्क्वायर रूट कैसे निकालेंगे, क्या करना होगा, तो हमें देखना है सत्तासी जो है कि ऐसा स्क्वायर नंबर किसके पास है, ये जो है कि देख रहे हैं ये जो कि इक्यासी के पास में है, तो इक्यासी का हम लोग स्क्वायर रूट लिखेंगे। इक्यासी का स्क्वायर रूट नाइन होगा। हम देखेंगे सत्तासी जो है कि इक्यासी से कितना ज़्यादा है, तो यहाँ पर जो है कि सिक्स ज़्यादा है, तो यहाँ पर जब जब ज़्यादा रहता है तो हम प्लस करते हैं, तो यहाँ पे सिक्स ज़्यादा है। अब हमें क्या करना है, हमेशा ये इस वाले नंबर्स में यहाँ पर जो नंबर्स आता है नाइन में टू का मल्टीप्लाई कर देना है, यानी कि इस नंबर से हमेशा टू का मल्टीप्लाई करना है। अब हम इन्हें सॉल्व कर लेंगे ये जो है कि थ्री, ये जो है कि थ्री से कटेंगे, थ्री टू जा थ्री थ्री जा, यहाँ पे टू वन जा टू वन जा, यहाँ पर हो गया nine plus one upon three. अब हम इनको सॉल्व कर लेंगे तो nine plus zero point three three आएगा, तो इनको हम ऐड करेंगे तो नाइन पॉइंट थ्री थ्री, यानी कि सत्तासी का स्क्वायर रूट जब हम निकालेंगे तो नाइन पॉइंट थ्री थ्री के आसपास आएगा। चलिए अब हम और क्वेश्चन करते हैं। मान लेते हैं कि हमें एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस का हमें स्क्वायर रूट निकालना हो तो हम कैसे करेंगे, क्या trick अपनाएंगे? Same trick. अब हम देखेंगे एक सौ सैंतालीस ऐसे कौन से स्क्वायर नंबर्स के पास में है जो जो कि इसके बिल्कुल पास हो। तो ये जो है कि एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस जो है कि ट्वेल्व का स्क्वायर होता है, स्क्वायर रूट एक सौ चौवालीस का ट्वेल्व स्क्वायर रूट होता है। तो हम एक सौ चौवालीस के पास में है, यहाँ पे जो है कि हम एक सौ चौवालीस का स्क्वायर रूट लिखेंगे लेंगे ट्वेल्व। अब यह एक सौ चौवालीस से कितना ज़्यादा है, थ्री ज़्यादा है। जब ज़्यादा रहता है तो हम यहाँ पे प्लस करेंगे थ्री, और यहाँ पर क्या कर लेंगे, यहाँ पर जो है कि यहाँ वाले नंबर्स में हमेशा जो है कि टू से मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ वाले नंबर्स में हमेशा टू से मल्टीप्लाई करते हैं। अब हम इनको सॉल्व कर लेंगे तो ट्वेल्व, यहाँ पे ट्वेल्व रहेगा, यहाँ पे कट करेंगे तो यहाँ पर जो है कि फोर, अब जो है कि ऊपर वन, यहाँ पर जो है कि वन अपान एट। अब हम इनको सॉल्व करेंगे, वन में एट से डिवाइड कर लेंगे, वन में एट से डिवाइड करेंगे तो डेसिमल यहाँ पे जीरो एट आएगा, टू, अब फिर से जीरो, यहाँ पे टू, तो यहाँ पर जो है कि हम twelve plus zero point one two, तो हम इन्हें प्लस कर लेंगे ट्वेल्व पॉइंट वन टू, यानी कि वन फोर्टी फोर का जब स्क्वायर रूट निकाला जाएगा तो जो है कि उसका आंसर जो है कि ट्वेल्व पॉइंट वन टू के आसपास आएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे मेरा आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.